Hello guys, welcome to my channel. जैसा कि आप देख रहे हैं कि वीडियो में एक ड्यूअल स्टार्टर है। ये साढ़े सात एच पी के लिए हमने बनाया है। इसमें 25 एम्पियर्स का हमने ये contactor लगाया है और इसमें ये ओवरलोड रिलेज लगाई है। 32 एम्पियर्स की हमने थ्री पोल की इसमें एमसीबी यूज़ की है। इसकी ये मेन वायरिंग किस तरह होती है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे नीचे की तरफ R Y B main incoming line आएगी जो आपकी बाहर से आती है थ्री फेज़ की आर वाई बी, और यहीं से ही ऊपर से आर वाई बी, ये देखो नंबर मैंने डाल रखे हैं R Y B, R Y B यहाँ से इसके साथ कनेक्ट हो जाएगी contactor के साथ ऊपर ही। ये देखिए आर वाई एंड बी, यहाँ से आर यहाँ आई, वाई से यहाँ वाई आई, बी से यहाँ बी आई। अगर आप इसके बीच में एम्पियर मीटर्स लगाना चाहते हैं डायरेक्ट वाला, तो वाई की वायर को आप बाहर निकाल के और इसकी वायर वाई की वायर को बाहर निकाल के आप मीटर लगा सकते हैं। जैसे कि ये दो तार मैंने बाहर निकाली हैं मीटर के लिए, एम्पियर मीटर्स के लिए। अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं तो वाई की वायर को डायरेक्ट आप इसके साथ जोड़ सकते हैं। और उसी तरह यहाँ से ये आउटपुट आ जाएगी बाहर। ये देखिए U one V one W one, ये मोटर के लिए है, एम से मोटर, यहाँ से ये बाहर टर्मिनल के आ गई मोटर के लिए। ये इसकी मेन वायरिंग है ड्यूल स्टार्टर की। साढ़े सात एच पी का ये पंप है, उसके अंदर मैंने 25 एम्पियर का contactor लगाया है और ओवरलोड रिले लगाई है और 32 एम्पियर की टी पी एम सी भी लगाई है। कनेक्शन बहुत आसान है। यहाँ पे आपकी मेन इनकमिंग आएगी और यहाँ से आउटगोइंग होती हुई यहाँ contactor के ऊपर वाले पॉइंट पे लग जाएगी। आर वाई भी देखिए वीडियो में देखिए आप। और इसी तरह नीचे से यहाँ से रिले के नीचे से यहाँ से होती हुई ये बाहर टर्मिनल में हमने दी है। अब ये तो इसकी मेन वायरिंग हो गई। अब मैं इसकी कंट्रोल वायरिंग किस तरह होती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ड्यूल स्टार्टर की वो होल्डिंग कैसे होता है वो ड्यूल स्टार्टर, और इंचिंग में कैसे इसको ऑपरेट करते हैं, दोनों मैं फंक्शन बताता हूँ कि होल्डिंग कैसे होता है, अगर होल्डिंग नहीं हो रहा तो उसके लिए क्या करना पड़ता है वो भी मैं आपको कंट्रोल वायरिंग में बताता हूँ। ये इसकी कंट्रोल वायरिंग हो रही है, ये देखिए ये किस तरह की है वो अभी मैं आपको बताता हूँ। वायर लगने के बाद अभी आपको समझाता हूँ किस तरह करी है हमने इसकी कंट्रोल वायरिंग। ये इसका बॉक्स है, बॉक्स भी दिखाता हूँ मैं, जिसमें ये हमारी ये माउंटिंग प्लेट इसमें फिक्स होगी। ये इसका बॉक्स है, ये देखिए इसके अंदर ऊपर आर वाई बी लाइट्स हैं, ये हर फेज़ का बताएंगे आपको। ये वोल्ट मीटर हो जाएगा, ये एम्पियर मीटर है, ये नीचे स्टार्ट स्टॉप के बटन है, ये इसकी लाइट इंडिकेशन है। यहाँ एमसीबी आ जाएगी कटिंग में बाहर हमारे, यहाँ एमसीबी आ जाएगी। ये डबल डोर का पैनल है।
ये जो रिले हम यूज़ करते हैं ये एक मोटर प्रोटेक्शंस के लिए होती है कि मोटर अगर ज़्यादा करंट ले रही है तो उस केस में ये क्या करती है, ये contactor को ऑफ कर देती है, और इसलिए हम इस रिले को यूज़ करते हैं। कई लोग यूज़ नहीं करते हैं, वो सीधा डायरेक्ट contactor से मोटर को चला देते हैं, जो कि गलत है। इस रिले को लगाना कंपलसरी होता है मोटर प्रोटेक्शंस के लिए। इससे मोटर प्रोटेक्शन मिलती है उसको। जो मोटर हाई करंट ले जाती है तो उसको ट्रिप करने के लिए ये रिले लगाई जाती है। ये हम main connection इसमें जोड़ रहे हैं। ये main connection हमने इसमें जोड़ दिए। अब इसे ये जो लीड्स हमने लगाई है, इस लीड को अब हम 220 वोल्ट सप्लाई देंगे इस लीड के द्वारा। ये हमने इसमें कनेक्शन दे दिया है। ये मैं आपको अब wiring समझा देता हूँ, control wiring कैसे है। ये देखिए, ये जो है ब्लैक वाली जो वायर लगाई है ये न्यूट्रल है आपका, जो ए वन पे लगा हुआ है, ठीक है जी। और जो दूसरी ये पॉजिटिव वाली वायर है वो मैंने यहाँ लगाई है एमसीबी में, और एमसीबी से ही ऊपर से लेती हुई मैंने ये पुश बटन में लगाई है। ये देखिए एनसी का पुश बटन मैंने यूज़ किया है। यहाँ से होती हुई ये देखिए यहाँ से क्लियर हो जाएगा। ये देखो यहाँ से होती हुई मैंने यहाँ पुश बटन में लगाई है, ये एनसी का पुश बटन है। और यहीं से ही एक वायर शॉर्ट करके मैंने एनओ में लगाई है। यहीं से ही एक वायर देखो मैंने शॉर्ट करके एनओ में लगाई है, और एनओ से होती ही मेरी ये रिले में गई है। अगर बाई चांस मैं रिले नहीं लगाता हूँ या कोई नहीं लगाते हैं तो इस वायर को आप डायरेक्ट ए टू में लगा सकते हैं। अभी देखिए ये ए टू की वायर मैंने रिले में लगाई है, यहाँ पे देखिए लगाई है ना ये एनसी में। एनसी का मीन्स होता है अगर मैं यहाँ जहाँ जो भी सिग्नल दूंगा मुझे यहाँ से सिग्नल आउट मिलेगा। अगर मैंने यहाँ टू ट्वेंटी दिया तो यहाँ मुझे टू ट्वेंटी मिल जाएगी। इसलिए मैंने यहाँ अगर टू ट्वेंटी दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो यहाँ से मुझे टू ट्वेंटी वापस मिल रही है, वापस मिल रही है, इसलिए ये यहाँ चली जाएगी। जैसे ही यहाँ आएगी ऑटोमेटिक यहाँ चली जाएगी, इसलिए मैंने इसको यहाँ लगाया। आप डायरेक्ट भी अगर रिले नहीं लगाते हैं तो आप इस वायर को खोलकर डायरेक्ट ए टू में भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब मैं देखो आपको चला के दिखाता हूँ, ये देखिए। और उसके बाद क्या हुआ है, यहीं से ही मैंने ये देखिए यहाँ से जो मैंने यहाँ वायर लगाई थी, यहीं से मैंने एक और वायर यहाँ से ले जाके इसके एनओ में दी है। ये देखिए यहाँ से ले जाके देखिए पूरी पिक्चर में देखिए, यहाँ एन ओ में दी है। एन ओ से मैंने ए टू को शॉर्ट कर दिया, यानी कि यहाँ से इसको दिया और ऑटोमेटिक ये शॉर्ट है ये, यहाँ से मैंने इसको दिया और यहाँ से इसको मिल गया ऑटोमेटिक। यानी कि यहाँ पे जो सप्लाई आएगी जब ये contactor ऑन होगा तो ये सप्लाई ऑटोमेटिक इसको मिल जाएगी ए टू को, यहाँ से नीचे से। अब मैं आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मैंने किया स्टार्ट, ये इसका कवर हटा देता हूँ मैं आपको आइडिया। ये देखिए, ये स्टार्ट किया, ये स्टॉप हो गया, ये स्टार्ट हो गया, ये स्टॉप, स्टार्ट, ये देखिए ये स्टॉप, ये स्टार्ट, ये स्टॉप। अब मान लो किसी को इंचिंग में चलाना है, कोई नहीं चाहता है कि मैं इसको दबा के छोड़ूं, कोई चाहता है कि मैं इसको जब तक दबाऊं तब तक ये मेरा ऑन हो, इसको मैं हटा दूं तो ये मेरा ऑफ हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, होल्डिंग कैसे होता है, ये जो एनओ का ये कनेक्शंस हैं इसको हटाओ। अगर मैंने ये एनओ का कनेक्शन हटा दिया मान लो, तो अब मैं ये इंचिंग में चला जाता है। ये देखिए, मैं इसको अब दबा कर रखूँगा तो वो ऑन होगा, ऑफ हो गया, छोड़ूंगा तो ऑफ हो जाएगा। देखिए दबा रहा हूँ तो वो ऑन हो रहा है, छोड़ने से बंद हो रहा है, दबा रहा हूँ तो ऑन हो रहा है, छोड़ने से बंद हो रहा है। ये इंचिंग मोड है, जहाँ ये देखिए इंचिंग मोड है ये, ये देखिए कई जगह ऐसी होती हैं वहाँ इंचिंग मोड चाहिए होता है सेफ्टी के लिए, तो वहाँ ये इंचिंग मोड यूज़ किया जाता है, ना कि होल्डिंग यूज़ किया जाता है। होल्डिंग के लिए, इंचिंग के लिए फिर आपको ये वायर लगाने की ज़रूरत नहीं है, इस वायर को आप हटा सकते हो। अभी इंचिंग और होल्डिंग के लिए आपको ये वायर लगाना कंपलसरी है। अब ये वायर इसमें लगा दो, ये होल्ड हो जाएगा। ये वायर हमने इसमें लगा दी, अब ये होल्ड हो जाएगा। देखिए ये दबाया, ये होल्ड हो गया। और फिर मुझे इस बटन से इसको स्टॉप करना पड़ेगा। इंचिंग में आपको इस बटन की ज़रूरत भी नहीं है। जो ये वायर, जो मेन वायर जो है आपकी यहाँ लगी हुई है, इस मेन वायर को आप यहाँ लगा दीजिए, ये बीच में ये वायर हट जाएगी आपकी इंचिंग में। यहाँ लगा के ये वायर डायरेक्ट आप यहाँ लगा के यहाँ से यहाँ ले जा सकते हो, ये वायर हट जाएगी आपकी इंचिंग में, दोनों वायर हट जाएगी। ये control wiring, इंचिंग और होल्डिंग जो मैंने आपको दिखाई है, एक छोटा सा वीडियो था। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you, thank you.